हेलो बच्चों, तो आज हम जानेंगे हम एरर कैसे निकालते हैं miscellaneous quantities में। miscellaneous quantities वो होती हैं जिसमें हम सिर्फ देख के नहीं बता पाते कि उनके बीच में रिलेशन लीनियर है, मल्टीपल है या क्या है, या एक्सपोनेंशियल भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हम नहीं बता पाएंगे। तो इसका एक एग्जाम्पल ये देखो, one upon A equal to one upon B plus one upon C. अब यहाँ पे क्या है कि हम डायरेक्टली नहीं बोल सकते कि ए और बी, ए बी और सी के बीच में रिलेशन क्या है, तो उस केस में हमारे पिछले जो हमने सीखे हुए फॉर्मूले हैं वो खराब हो जाते हैं। अब हम क्या करेंगे, एरर निकालने के लिए हम डिफरेंशिएशन का यूज करते हैं। डिफरेंशिएशन का यूज करने के बाद हमारा एरर कैसे निकलता है कि delta A upon A square equals to delta B upon B square plus delta C upon C square. यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये क्या है कि ये रिलेटिव एरर नहीं है। अगर हमें इसको रिलेटिव एरर में कन्वर्ट करना है तो हमें इस पूरी क्वांटिटी को ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ऐसी ही और अच्छी अच्छी ट्रिक्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।